ओम शर्वमंगल मांगल ये शिवे शर्वाति साधिके शरने त्रम्ब के गवरी नारायनी नमोस्तुते संख को सबसे अधिक पवित्र चमतकारिक और कुबेरवधन संपदा प्रदायग माना गया है समुद्र मन्थन के समय समुद्र से निकलने वाले 14 रतनों में से संख को भी एक रतन बताया गया है पुरान कथा कि अनुशार भगवान विश्लू इसे धारन करते हैं हिंदू संस्कृति का ये श्रेष्ट चीन माना गया है संख तो चंद्रमा और सुर्य के समान देव स्वरूप है इसके मध्य में वरून, उस्ट भाग में ब्रह्मा और अग्र भाग में गंगा का निवास है संख में विश्लू की आगया से सारे तिर्थ निवास करते हैं ये कुबेर स्वरूप है इसकी पूजय आवश्य करनी चाहिए क्योंकि इसके दर्शन मात्र से सभी दोस्ट इसे नश्ट हो जाते हैं जिसे शुर्य दे होने पर बर्फ पिगल जाती है तो इसके पर्ष का तो महात्र में कुछ और है ये शास्त्रोक सत्य है कि संक के पूजन, धारन और दर्शन से दरिद्रता, अभाव, परशानी और रोगों का समूल नश्ट होता है रामायन, महाभारत, विश्णु, पुरान, वरह, पुरान तो अन्य-अन्य पुरानी प्रशन में भी इसका वरणन मिलता है आज भी हमारे समाज में पुजा पाठ, हवन, यगन, आरती जेशे अउसरों पर संखनाद की प्रथा पचली थे माननेता है कि संक धनी जहां संखनाद होता है शुनाई देता है वहां का वाता वरण धोतिक पायविया और देविक प्रकोपो से मुक्त हो जाता है ओज, तेज, साहस, पराकरम, चैतन्य, आशा और स्कूर्ती बढ़ाने के लिए संखनाद को विगदानी कुरूप में भी शिकार किया गया है देवी शुरूपों को भी संख्यूत बताया गया है पुरानों में कहा गया कि जहां संख होगा वहां लक्ष्मी का निवास अवश्य होगा एक बार भगवान विश्नु द्वारा पुछे जाने पर देवी लक्ष्मी ने स्वय सत्यस्पस्ट किया अर्थात हे प्रभो पदम उध्पन संख चंद्रमा और शिव में निवास करती हूं ये तो संशार में जितने भी संख पाया जाते हैं वे बाई तरफ से खुले होते हैं एक ऐसे संख बहुत प्याती कमी प्राइप्रात होते हैं कि इस ग्याता है जहां पर जो दाईं और खुले होते हैं कि दक्षणावर्ति संख समुदर से पैदा होता है यहां से लक्ष्मी का पारदुरभाव हुआ है ऐखी पिता के संतान होने के कारण शंख लक्ष्मी का ही चोटा वह बही गालाता है अन्त एवजो कोई मानावी शंग का प्रयोग करता है उससे लक्ष्मि की गुर्पा अवस्य होती है और उसके जिव में किसी चीज की कमी नहीं रहती है लक्ष्नावर्ती शंग जिस घर में विराजमान होता है वहाँ शुभी सुभूता है वहा लक्षमी स्थाई रूप से वास करती है, इसके अत्रिक जिसके घर में चंदन का पूर से इस संग की पुजा होती है, वो व्यक्ति कुरुष्णे की तरम परम भागये साली और धनवान बन जाता है, अन भंडार में अन, धन भंडार में धन वस्तर भंडार में वस्त और व्यपारीक स्थानों को रखने से वियपार में अध्वूत वूर्द्धी होती है। इस संग में सुद जल्भरकर वेक्टी वस्तू अत्वास्तान पत्षिड़ने से दुर्भागय अभी साफ और दुर्गहों का प्रभाव नस्थ हो है। इसमें जल भरकर व्यक्ति पर शिड़ने से व्यक्ति के समस्त पापों से दोग्स मुक्त हो जाता है। दक्षनावर्ती संक के भारे में अनेक गरंथ लिये गए हैं। ऐसी पूर्ण मानने था कि जिसने भी इसका प्रियोप्योग, पुजन, दर्शन और स्पर्श किया है उसे पूर्ण फल मिला और वनवांची सफलता मिली। पुराणों में भी ऐसा वर्णी था कि चंद्रमा के अमुरुत मंडल से सिंचित, समुद्र के घरबश्य उत्पन, अंतरिक्स, वायूत अथा जोती शरुप को अपने अंदर समाहुरुत करने वाला ये विशीश उत्तम संग सत्रों को बलहिन करने वाला व्याधी अगनानत और निधनता को दूर भगाने वाला है, कल पर उसके समान फल दिने वाला या दक्षनावर्ती संग स्वेद का पोर्ट के समान ध्वल होता है, जिस पर तीन सुंदर धारिया बनी होती है, ये धारिया स्पष्ट अथा चुपी हुई भी होती है, वजन में भी अपेक्षा दक्षनावर्ती संग का आरवेद के दशिश अभी विशेश महत्व है, इसके व्याधी नाशक आरवेद नाशक गोरों के कारण भारत के संशकुरती धम और विधी विधान में इसकी विशेश उप्योगिता मानी गई है, शंग को धारन करने से फूग कर ध्वनी उर्पन क करने से और इसके भश्म द्रव्यों को घिश कर प्रयोग करने से कठीन और अशाध्यर को मभी निवारान संबव है, इसके गुंगा व्यक्ति प्रतिन पवित्र भाव से तीन चार बर संख ध्वनी करे, संख में रंखा पानी पिये, संग का भश्म सेवन करे और छोटे-छो का ही कहलाया जाएगा, ओम जै गुर्देव